तो दोस्तों आज मैं साल 2019 में रिलीज हुई एक एडवेंचर हॉरर फिल्म 47 मीटर्स डाउन अनकेज़ फिल्म को एक्स्प्लेइन करूंगा ये फिल्म 2017 में आई फिल्म 47 मीटर्स डाउन का सिक्वेल है लेकिन ये एक स्टैंड अलोन सिक्वेल है यानि कि आप इसको इंडिपेंडनेटली देख सकते हैं इस फिल्म के राइटर डारेक्टर है योहानस रॉबर्ट्स और इस फिल्म की IMDb रेटिंग है 5 स्टार्स आउट ओफ 10 और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो मैं इसका पहला पार्ट यानि कि 2017 वाली मूवी को भी एक्स्प्लेन कर दूँगा लेकिन मुझे इस वीडियो पर कम से कम 10,000 से जादा लाइक्स चाहिए और दोस्तों अब देखा जाए तो मैं आलमोस्ट डेली वीडियो को अपलोड कर रहा हूँ तो मैं यहाँ पर बार बार कहूँ कि मैंने कल किस वीडियो को अपलोड किया था जाकर देख लेना तो उससे बेटर यह है कि आज से आप बस नीचे दिये गए पिंड कॉमेंट को चेक कर लिया करो वहाँ पर जो भी मुवी होगी वो लेटिस्ट वाली होगी तो चलिए अब बिना किसी देरी के चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ फिल्म की शुरुवात एक इंटरनेशनल स्कूल फॉर गर्ल्स में होती है एक न्यू गर्ल मिया को कैदरीन एंड उसके ग्रुप बुली कर रहे थे उसे धक्का देकर स्विमिंग पूल में गिरा दिया था और उसका मजाग भी उड़ा रहे थे यहाँ पर मिया की स्टेप सिस्टर साशा इसे देखकर उसकी बनद नहीं करती अब साशा की मौम जैनिफर इन दोनों को स्कूल से पिक अप करती है जैनिफर ने मिया के डैड ग्रैंट से शादी कर ली थी और मिया उसकी स्टेप डॉटर थी साशा एंड मिया यहाँ पर स्टेप सिस्टर्स थी और उनके बीच में फैमिली जैसी कोई भी फिलिंग नहीं थी जो कि काफी आप्वियस था साशा अब ग्रैंट से यह कहती है कि स्कूल में कोई भी मिया को लाइक नहीं करता यहाँ पर क्लियरली मिया को एड़ेस्ट होने में मुश्किल हो रही थी मिया के डैड ग्रैंट एक मेराइन रिसर्चर थे वो अपने क्रू के साथ में पास के ही एक समुंदरी केवस में रिसर्च कर रहे थे उनका काम अंडर वाटर रिसर्च का था उन्हें वहाँ पर एक वाइड शाक का दाथ भी मिला था जो कि अब वो मिया को दिखाता है मिया भी इसी फील्ड में इंटरेस्टिड थी इसलिए वो उसको अपने पास में रख लेती है अब इन दोनों बेहनों को करीब लाने के लिए ग्रांट उनको स्कूल की फील्ड ट्रिप पर जाने के लिए बोल देता है साशा को ये आइडिया बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता एज उसने अपने फ्रेंड के साथ में कुछ और प्लैन बनाया था अब फोर्सफुली इन दोनों को स्कूल ट्रिप पर जाना पड़ता है जिसमें ये शाक्स को देखने वाले थे अगले दिन ग्रांट के असिस्टेंट्स बेन और काल दोनों बेहनों को उनकी लोकेशन पर छोड़ाते हैं तब ही साशा की फ्रेंड्स एलकसा और निकोल वहां पर आकर साशा को अपने साथ आने के लिए बोलते हैं वो पास के ही एक खुपसूरत लोकेशन पर टाइम स्पेंड करना चाहती थी असवो एक रिमोट एरिया था साशा मिया को भी अपने साथ चलने के लिए बोलती है मिया पहले तो मना करती है बट लेटर ऑन कैदरीन को ट्रिप पर देखकर बहां से भाग जाती है चारों अब ड्राइव करके एक कोकोनट प्लांटेशन में आते हैं जिसके बीचो बीच एक लेक थी ये लोकेशन समुदर के पास ही थी ग्रांट का रिसर्च लोकेशन भी इसके काफी नजदीक था एलेकसा को बैन ने ही ये लोकेशन दिखाई थी अब चारों लड़कियां इस लेक में कोच जाती हैं और क्वालिटी टाइम को स्पेंड करने लगती हैं अब ये लेक यहाँ पर काफी सादा गहरी और चोड़ी थी हजारों सालों पहले यहाँ पर मायन शेहर हुआ करता था समुद्र के स्तर में बढ़ोतरी के चलते वो डूब गया था और पूरा का पूरा एरिया छटों से सील हो गया था अब यहाँ पर ग्रांट इसी सिविलाइजेशन पर रिसर्च कर रहा था और वहाँ का रास्ता बना रहा था अलेकसा और निकोल ने पानी में डाइव लगाने का इंतिजाम किया था इसलिए उन्होंने सभी गेर्स को पहले से ही लाकर रखा था चारों गर्ल्स अब डाइविंग सूट पहन कर पानी में उतर जाती है उनका उक्सिजन लेवल 100% था उनका प्लैन एंशियंट मायन सिटी को देखकर वापस आना था सभी लड़कियां स्विम करते हुए नीचे आती है एंट्रेंस में उनको एक पतला रास्ता दिखता है जिसकी हाइट और विर्थ 1.5 मेटर्स बाइट टू मीटर्स होगी ये रास्ता काफी जादा लंबा था फिर भी ये लड़कियां उसमें घुस जाती है एंड में इन्हें वो एंशियंट सिटी दिखाई देती है जहाँ पर कई सारी मोर्तियां थी एंशियंट मायन लेंगवेज में कुछ लिखा भी हुआ था और सेक्रिफाइस टोन भी वहाँ पर था और सभी गल्स को ये काफी कूल लगता है जैसा कि हम सब को यहाँ पर लग रहा होगा तब ही निकोल ये देखती है कि वहाँ पर एक मैक्सिकन टेटरा फिश भी स्विम कर रही है जिसकी आँखे नहीं है इस टाइप की फिशिज मैक्सिको के ऐसे ही केवस में पाई जाती है जो की बिना आँखों के इवॉल्व हो गई थी इनकी मैक्सिमम लेंथ 12 सेंटीमेटर होती है बट यहाँ की जो फिश थी वो काफी लंबी थी एंड ऐसी फिश को इन गर्ल्स ने कभी भी नहीं देखा था वो फिश अब निकोल को सुनकर उस पर चिलाने लगती है यहाँ पर ये फिश चिलाते भी हैं रियल में निकोल इस चीज से डर कर पानी के पीछे चलांग लगाने लगती है वो जाकर एक पिलर में टकराती है जो कि अब गिरने लगता है वो बाकी सारे स्टेचूस पर भी गिर जाता है और यहाँ पर भगदर मच जाती है सबी लड़कियां अलग-अलग हो जाती है और एक दूसरे को ढोड़ने लगती है मिया एंड एलेकसा को अब बैन दिखाई देता है जो कि ग्रांट की लोकेशन से तैरते हुए वहाँ पर आ गया था वो इन दोनों को यहाँ पर देखकर सर्प्राइज हो जाता है जो उसने यह एक्सपेक्ट नहीं किया था यह दोनों लड़कियां उसको सब कुछ एक्सप्लेन करी रही थी और तभी अचानक से वहाँ पर एक वाइट शार्क आकर बैन पर हमला कर देती है वो उसे अपने दातों में पकड़ कर ले जाती है बैन का खून पानी में स्पिल हो जाता है मिया एंड एलेकसा शौक में इसे देखते हैं और डर जाते हैं वो फौरण ही वहाँ से भाग कर साशा और निकोल को ढूंडते हैं उन्हें शार्क के बार में बता कर वहाँ से भागने लगती हैं अब जिस एंटरेंस से ये सब ही वहाँ पर आये थे ये उसी से वापस जाने लगते हैं बट इस बार वो शार्क इनका पीछा करने लगता है अब उस शार्क के साइस के कारण से वो एंटरेंस में नहीं गुसपाती और entrance पर ही लगातार हमला करने लगती है जिससे होता ये है कि पूरा का पूरा रास्ता शेक होकर तूटने लगता है finally वो रास्ता collapse कर जाता है और सभी लड़किया नीचे ही trap हो जाती है इनके पास अब सिर्फ 40% oxygen ही बची थी वो shark भी tetra fish की तरह अंधी थी वो सिर्फ आवाज को सुनकर हमला कर रही थी और ऐसी कई और sharks वहाँ पर थी अब मिया ये कहती है कि जब Ben यहाँ पर आया था तो उसके पास एक रस्ती थी ये guiding रस्ती है जो कि उनको उनके डैड की location तक पहुँचा सकती है अब चारों लड़कियां Ben की रस्ती को ढूंड कर उसके रास्ते ही स्विम करने लगते हैं एक location पर वो रस्ती कट गई थी जहां पर एक depth charger स्विम कर रहा था उससे काफी जादा शोर भी आ रहा था जिसको देखकर इनको ये यकीन हो जाता है कि location काफी करीब है तभी इनके सामने से ही एक और white shark आकर उस depth charger को पकड़ कर ले जाती है पैनिक में सभी girls नीचे जुख जाती है और आवास बिलकुल भी नहीं करती वो shark इनके उपर से ही निकल जाती है बट फॉर देयर bad luck उसी time साशा का oxygen 25% से नीचे चला जाता है और उसके अंदर alarm भजने लगता है जिसकी sound को सुनकर वो shark वापस आने लगती है और सभी girls फिर से भागने लगती है इस बार वो एक और दूसरे पतले रास्ते में घुश जाते हैं जिसकी entrance को ये steel mash से बंद कर देते हैं ये mash वहाँ पर कैसे था पता नहीं बट वो था ये लोग आप उसी रास्ते में आगे बढ़ते हैं और उन्हें एक air pocket मिलता है सभी girls अपना mask निकाल कर सांस लेने लगती है तब ही उनको music की तेज़ अवाद सुनाए देने लगती है ये कुछ दूर से आ रही थी मिया बाकी तीनों को वहीं पर रुकने के लिए कहती है और खुद उस music को follow करने के लिए जाती है चारों में से सिर्फ उसी के पास जादा oxygen बची थी तो वो रिस्क ले लेती है वो music कहीं और से नहीं बलकि कार्ड की location से आ रहा था जो की waterproof speaker पर music सुनते हुए welding कर रहा था वो वाइट शाक अब उस music की sound को सुनकर उसे follow करते हुए कार्ड की location पर आ जाती है वो अब lightning system को गिरा देती है और कार्ड अपने काम में बिजी था तो वो shark को नहीं देख पाता light जाने पर जब वो उसको देखने आता है तब shark उस पर attack कर देती है और उसे भी मार डालती है लेकिन कार्ड यहाँ पर मरने से पहले अपनी body पर लगे हुए emergency alarm को on कर देता है मिया कुछ देर के बाद में वहाँ बराती है और उसे वो alarm देखता है और उसको वहाँ पर कार्ल का तैरता हुआ सर भी दिखाई देता है मिया यहाँ पर clearly डर जाती है एज उसका oxygen भी अब खतम हो रहा था उसी time grant भी वहाँ पर आ जाता है एज उसे emergency alarm से signal मिल गया था मिया उसको सब कुछ बताती है grant जाकर बाकी सबी girls को लाता है इन पर फिर से shark का attack होता है बट इस बार वो उसको चकमा देकर उपरी सताय पर आ जाते हैं अब यहाँ पर उपर जमीन तक जाने के लिए सिर्फ एक ही रास्ता था वहाँ पर एक रस्ती लगी हुई थी जिसे पकड़ कर उने चड़ना था सबसे पहले Alexa रस्ती पर चड़ रही थी वो आदे रास्ते में थी तबी दो शाक्स इने गेर लेते हैं अब निकोल पैनिक में डर कर उसी रस्ती पर चड़ने लगती है बढ़ यहाँ पर सीन ये था कि वो रस्ती एक समय में सिर्फ एक ही इनसान का वजन सह सकती थी इसलिए वो शेक होने लगती है निकोल यहाँ पर सेलफिश होकर Alexa को गिरा कर खुद उपर चड़ने लगती है जमीन पर जाते ही रस्ती तूट जाती है और वो सीधा नीचे आकर गिरती है और दोनों ही शार्क उसको काट काते हैं अब क्योंकि रस्ती तूट गई थी इसलिए उपर जाने का कोई और रास्ता नहीं था शार्क फिर से उपर की ओर आने लगती है जहां पर Alexa पैनिक में इमर्जनसी अलाम को आन गर देती है यहां पर शार्क के अंदर अलार्म का साउंड पेंट बैदा कर रहा था इसलिए अलार्म आन होते ही वो शार्क वहां से भाग जाती है ग्रांट इसे अब्जर्व करता है और एक नया प्लैन मनाता है यह अंडर वाटर केव समुद्र के पास ही है वहां से कुछी दूर में पानी का बहाव बहुत तेज है और वहां पर जाते ही बहाव में बहे कर वो खुले समुद्र में जा सकते थे सभी को यह आइडिया काफी जादा डेंजरिस लगता है बट कोई और अल्टरनेटिव नहीं था अब सभी लोग बात मानकर पानी में वापस जाने लगते हैं लेकिन तभी वाइट शार्क नीचे से आती है और ग्रांट को पकड़ कर ले जाती है अब मिया एंड साशा रोने लगते हैं बट उनके पास कोई और रास्ता नहीं था उन्हें आगे बढ़ना ही बढ़ता है तीनों यहाँ पर अलाम के साथ में पानी में फिर से उतरते हैं और उन पर शार्क अटैक कर देती हैं वो जैसे तैसे बच कर उस तेज बहाव की ओर आते हैं शार्क यहाँ पर अलेकसा पर पीछे से हमला कर कर उसका ऑक्सिजन टैंक निकाल देती है और अलेकसा की मौत ऑक्सिजन की कमी से हो जाती है मिया एंड साशा तेज बहाव में बहे कर खुले समुदर में आ जाते हैं अब उन्हें वहाँ पर एक बोट दिखाई देती है जिसके अंदर एक आदमी शाक्स के लिए मीट फेक रहा था और ये बोट कोई और नहीं बलकि वही स्कूल ट्रिप की बोट थी जिसके लिए मिया एंड साशा यहाँ पर आई थी बोट में शाक्स को देखने के लिए ग्लास रूम बनाया गया था जिसमें कैदरिन भी थी अब बोट के अंदर लाओड म्यूजिक बज रहा था इसलिए मिया एंड साशा की चिलाने की आवास किसी को भी सुनाई नहीं देती मिया एंड साशा अब बोट की ओर तैर कर जाते हैं और गलास पर आकर बैंक गरने लगते हैं उनके पीछे से एक बड़ी शाक आकर उन पर हमला करने लगती है बोट में बच्चे फुल होरर में इसको देखते हैं अब सभी बच्चे फॉरन उपर जाकर क्रू को ये बात बताते हैं क्रू इन दोनों को बचाने जाते हैं जहांपर मेया सबसे पहले बोट पर चड़ती है अब जैसे ही साशा चड़ने लगती है उस पर शार्क फिर से अटैक कर देती है और उसको ले जाने लगती है लेकिन यहां पर मेया हार नहीं मानती और वो बोट में रखके हुए फ्ले का दिया हुए एक गिफ्ट याद आता है यानि कि वो शार्क टीथ उसे वो अपनी पैंट से निकाल कर शार्क पर अंधा तुंध हमला करने लगती है शार्क यहां पर घायल होकर मिया को छोड़ देती है और मिया भी अब बोर्ट पर वापस चड़ जाती है फाइनली दोनों यह फिल्म यहीं पर खतम हो जाती है तो दोस्तों यह थी 47 मीटर्स डाउन अंकेश्ट की कहानी एंड मुझे नहीं पता कि गूगल पर यह सबसे जादा सर्जड हॉरर मुवी क्यों है लाइक यहां पर फिल्म का टाइटल फिल्म के कॉंटेंट से बिल्कुल भी मैच नहीं क चाहते हैं कि मैं 2017 वाली फिल्म को एक्स्प्लेइन करूं तो इस वीडियो को 10,000 से जादा लाइक्स कर दो ताकि वो वीडियो भी जल्दी से जल्दी आ जाएगी तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब कर दीजे और मैं आप झाल